नमस्कार दोस्तों, श्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से दोस्तों, आज हम बात करेंगे आज के मिथुन राजके दनिक रासवल के बारे में लेकिन उससे पहले बात करें आज के पंचांग के बारे में पंद्रह मार्च दोहजार तेश्ट बुद्ध बार का दिन है और चैत्र मार्च के कृष्ण पक्स आज अश्ट में ते थी नचत्र रहेगा आज की दिन मोले अभजीत महूरत आज दुपार 11 बच कर 47 मिनट चले के दुपार 12 बच कर 37 मिनट तक रहेगा शुर उदय होगा शुबह 5 बच कर 47 मिनट पे चंद्रमा की आज इस्तिती रहेगी धनु राशी पे आज के जो अश्ब समय होगा तकरीवन होगा शुबह 6 बच कर 42 मिनट से लेके सुबह 8 बच कर 2 मिनट तक रहेगा इस अश्ब समय में कोई विशुब और नए कार की सुरुवात ना करेने तो बिगन बाद हाई आशकती है अब बात करते हैं आज के मितुन राश के दनी करास्वल की और ये परड़क्शन चंद राशी पराधारी थे मितुन राश केतकों आज सात इक्षाई पूरी होंगी आज आपको आमदनी में ब्रद्धी देखने को मिलेगी बिदेशी धनलाब मिलने की योग बनेंगे मितुन राश केतकों आज जीवन साती के माध्यम से भी धन का लाब हो शकता है कहने सकते पर एक से ज़्यादा धन के स्रोत नजराएंगे अगर आप नौकरी करते हैं तो आमदनी ब्रद्धी दर्ज करने का मौका मिलेगा तो वहीं ब्यापार में भी आज हाथ जो लोग अजमा रहे हैं चाह सिंगल हो या फिर पार्टनर में हो जवर जस्त लाब देखने को मिलेगा मितुन राशकत को आज महत्मूर सफलता मिलेगी जीवन में खोशियां लेकर आएगा आज के दिन आपके मन में प्यार और रोमान से के फूल खिलते नजराएंगे चारों तरब से आज के दिन रहेगा माहौल बहुती सकरात्मक नजराएगा मितुन राशकत को नौकरी में बदलाव करने का विचार कर सकत रहे हैं तो आप शफल रहेंगे, रोजगार की तलास कर रहे हैं रोजगार की तलास कर रहे लोगों को सुभ समचार मिलेंगे और आर्थिक इस्तिती पहले से बहुत ही ज़्यादा बहतर होगी आज आपको नई जोब लगनी की एक्षाई पूरी होगी बिजनेस प्यापार में कोई महत्पुन डिल फाइनल हो शकती है या दूसरी एक्षाई पूरी होगी तीसरी एक्षाई बैंक से लोन बगर मंजूर होशकता है आज आपको यानि की आर्थिक इस्तिती पहले से बहुत बहतर होगी बचत करने में सफल रहेंगे आपके शुक शुबधाव में ब्रद्धी होगी मेथुन राशकत को आज सरकारी संगठन या फिर सरकारी पर्योजना के लिए अगर आप कोई काम करते हैं तो बेहद साउधानी शेकरें बाई आखे या फिर पैर में चोट लगने के आशंका होगा तो शंभल कर रहें ये स्वास्त के लिए थोड़ा से ध्यान रखने के दिन रहेंगे आज की दिन क्योंकि जरूरत से ज़्यादा काम करना आपको ठकान और कमजोरी का अनुभाव कराशकता है जिससे आपको बीमार भी पढ़ सकते हैं लेकिन अनुभाव के दम पर आज आगे बढ़ेंगे आज बीमार बीमारियों से बचे खान पिन की चीज़ों में थोड़ा से ध्यान रखें आपकी जो योजना है उसमें गती बनी रहेगी और आज उचित प्रणाम भी आपको प्राप्त होंगे शुब परणाम में ब्रद्धी पाने के लिए आज की दिन बहुत अच्छा रहेगा आज आप यानि की ब्रिश्णु साहस्त्र नाम का पाठ करें क्योंकि आज की दिन बहुत अच्छा रहेगा भगवान गड़ेश जी के पूजा राधना करें तो लाभ होगा आज आपको यानि की बड़े धन लाभ की योग बन रहे हैं यात्रा पर जाने की योग बन रहे हैं अटका हुआ कहीं फासा हुआ धन वापस मिल सकता है बैवाहिक जीवन के लिए संतान प्राप्ती के योग बनेंगे कोट कचरी में बिजय मिलेगी की बिरोधियों को मात दे पाएंगे आपको राजिनित के लाभ होगा बैवसाई को सफलता मिलेगी साथी मांसमान आज आपको मिलेगा मांसमान में ब्रद्धी होगी मेथुन राषकत को आज यानि की बहुत अच्छी यानि कि इस्तिती देखनों को मिलें कि कई महतपूर लाब मिलेंगे आज आपका रुकवा फस्वधन प्राप्त होगा आज बैंक से भी आज आपको लाब होगा लिखा पड़ी के मामला सॉल्व होगा मित्वन रास्कतियों जो काफी समय से लंबित थे कार पिंडिंग थे उनमें सफलता प्राप्त होगी कई ऐसे कार पूरे होंगे जो काफी समय से नहीं बन पा रहे थे आज आपकी आर्थिक स्थिती पहले से कहीं ज़्यादा मजबूत दिखाई देगी बड़े लाब की योग बनेंगे कुछ महत्पूर्ण कार बनेंगे अधूरे कारियों को पूरा करेंगे मन चाहि सफलताय प्राप्त होंगी प्रतेक कार आसानी से बनेंगे लंबे समय से प्रेंडिंग काम भी पूरे होंगे आज आपकी आमदनी बढ़ेगी यनि आज काफी अच्छा रहेगा और जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा जीवन साथी का आज आपकी रिष्टे काफी मजबूत नजराएंगे घर परिवार का सपोर्ट मिलेगा परिवारिक जीवन काफी अच्छा रहेगा परिवार में सपोर्ट मिलता होना ज़राएगा परिवार में आज जो उल्जने थी जो दिक्कते थी वो दूर होंगी तो आज की दिन बहुत अच्छा रहेगा महित्पूर्ण सफलता प्राप्त होंगे कई ऐसे कार पूरे होंगे का सहयोग जीवन साथी से संतान को लेकर एक्छाय पूरी होंगी घर परिवार के लिए समय दे पाएंगे घर परिवार का सपोर्ट मिलता होना ज़राएगा आज मित्पूर्ण राजकित को कई ऐसे बड़े नियुने लेने पड़ सकते हैं जो आपके लिए काफी फाइदे बंद सावित हो सकते हैं मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा मित्रों के दम पर आज फलता प्राप्त करेंगे रिस्तिदारों में शुलय होती नजराएगी रिस्तों में अगर करवाहर थी किशी के साथ तो आज सुधार देखने को मिलेगा बड़े आमदनी के स्तुरवत बढ़ेंगे बड़े नीने ले सकते हैं आज आपको कई फ्रकार के लावे देखने को मिलेंगे साथी साथ आज यानि कि जीवन में पहले से कहीं ज़्यदा लाव होगा फाइनेंशिल जनी कि लाव होगा केरियर और फाइनेंशिल दोनों में आज आपको काफी असर देखने को मिलेगा पहले से कहीं ज़्यदा बेहतर इस्तिती देखने को मिलेगी नौकरी और ब्यापार में बिल्कुल ही संतुष्टी देखने को मिलेगी लगातार मेहनत करने के बाब जोद भी लाग कोशिस करने के बाब जोद भी अगर आप केरियर में आगे नहीं बढ़ पा रहे थे तो आज आगे बढ़ने का मौका मिलेगा मतलब यह की तरक्षी एक जगे आपके रुख गई थी तो आज आपको यहीं की आगे बढ़ने का मौका मिलेगा और तरक्षी केरियर में शारी समर्षाएं केरियर और बिजिनेस प्यापार में शारी समर्षाएं दूर होती नजराएगी मेतुन राजकत को संतान के और से और जीवन साथी के और से उपहार सुरू कुछ गिप्ट बगारा मिल सकता है जीवन साथी के साथ सम्मन्द काफी मद हो रहेंगे तो वहीं आज प्रेम जीवन में खुशियां लब लाई पच्छी रहेगी लब पार्टनर को आज कुछ गिप्ट और उपहार देते नजराएंगे उनके साथ काफी अच्छा वक्त बिताने का मौका मिलेगा धेर जारी खोशियां आज आपको मिल सकती है और उमीज से कहीं ज़्यादा आपको संतोष्टी मिलेगी आज हर जगा है आज स्रिक्षा में सुधार होगा कमपटीशन पृतोगी परिच्छे में भाग लेंगे लिखाई पढ़ाई के मामले हम काफी लखे लेंगे स्रिक्षा में आज आपको बहुत अच्छे अपसर मिलेंगे आज आपका पढ़ाई लिखाई पर मल लगता हुए न जराएगा पूरे ध्यान से आज पढ़ाई लिखाई करेंगे इसलिए आज आज आपका मल लगेगा कई कार ऐसे होंगे जो काफी समयशे नहीं बन पा रहे थे आज उसमें सफलताय प्राप्त होंगी लंबे समयशे प्रेंडिंग काम भी पूरे होंगे क्योंकि आज की बहुत अच्छा रहने वाले महतपूर सफलताय प्राप्त करेंगे महतपूर धन लाब के योग बन रहे हैं कई कार ऐसे होंगे जो काफी समयशे नहीं बन पा रहे थे आज प्रेम जीबन में खुश्या और सिक्षा में सुधार होगा कंपूर्टीशन प्रतोगी परिच्छ में लाब होगा जो लोग एक जानते रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा बड़ी सफलता हाथ लगेगी स्वास्त को लेकर दिक्टे दूर होगी उत्तम सेहत के लाब मिलेगा कारुबार में भी विश्तार होगा कई महत्पूर्टीशेत्रों में लाब होगा अधूरे कारियों का पूरा करेंगे मंचाहिश सफलताय प्राप्त होंगी प्रतेक कारियों में सफलता मिलेगी और धनलाब के प्रबल योग बनेंगे इस्तिती काफी बहतर होगी भाग दोड बनी रहेगी और आज कई वर्सों से जो ब्यापार में नुक्सान उठाना पढ़ रहा था या फिर काफी दिनों से या यूं कहें कई महीनों से उसकी बरपाई आज पूरी होगी तनाव से मुक्ति मिलेगी आज आपका शुबरंग रहेगा यहाँ पर हरा और भाग शातिन भारा है तक्रिवन 89% तो दोस्तो वीडियो को लाइक करें शेयर जरूर करें और चनल को सब्सक्राइब करें जय शनिदेव